रेजिस्टेंस होगा तो सारा का सारा करंट इधर से ही पास हो जाएगा, रीडिंग गलत आ जाएगा यार, लो रेजिस्टेंस चलेगा। A charge particle move through a magnetic field in a direction perpendicular to it. अगर एक कहता है कि एक चार्ज पार्टिकल मूव करता है in a magnetic field perpendicular to it, तो चार्ज पार्टिकल की क्या कांस्टेंट रहेगी यार। अब देखो magnetic field मैं बोर्ड के अंदर लगा देता हूँ, ये मेरा सबसे फेवरेट है, तो बोर्ड के अंदर मैं magnetic field लगा दिया बी, बी मेरा magnetic field बोर्ड के अंदर है क्रॉस, और बोर्ड के प्लेन में मैं वी वेलोसिटी से एक चार्ज पार्टिकल को रिलीज कर दिया। तो ये, ये क्या होगा अगर कि मैं वी वेलोसिटी से एक चार्ज पार्टिकल को यहाँ पे रिलीज कर दिया, तो ये चार्ज पार्टिकल अगर बोर्ड के प्लेन में देखोगे, अगर आप ऐसे छोड़ोगे तो वेलोसिटी ऐसे है, चार्ज पार्टिकल है वी क्रॉस बी, पता है ना सबको फोर्स, फोर्स की वैल्यू क्यू वी क्रॉस बी होती है यार, ठीक है, ये डिफाइन है वी क्रॉस बी, तो वी इधर है, बी अंदर है, बी फोर्स ऊपर लगेगा, तो जब तुम ऐसे छोड़ोगे तो ऐसे तो जाएगा ही नहीं ना मेरे भाई, फोर्स ऊपर लग रहा है तो ये ऊपर जाएगा, हर पॉइंट पे चेंज होगा और दोबारा लौट के यहीं आएगा, मतलब बोर्ड के प्लेन में मूव करेगा। magnetic field ऐसे है, रियल लाइफ में समझ लो, magnetic field ऐसे है, वेलोसिटी वेक्टर ऐसे है, तो जब मैं इधर छोड़ूंगा तो वो इधर नहीं जाएगा, वो force V cross B, V cross B force ऊपर लग रहा है, तो ऐसे छोड़ोगे तो ऐसे वर्टिकल प्लेन में मूव करेगा, ऐसे सर्कुलर पाथ में मूव करेगा अगर, अ, magnetic field सफिशिएंट ऐसे छोड़ोगे तो। तो इस केस में सर्कल में चल रहा, तो अगर सर्कल में चल रहा तो work done by the centripetal force zero होगा, और magnetic field जो होती है वही सेंटीपीटल फोर्स देती है जो वेलोसिटी के perpendicular है हर पॉइंट पर। यहाँ वेलोसिटी इधर है तो इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फोर्स जो है वो वेलोसिटी के perpendicular है, तो जब वेलोसिटी के perpendicular है तो work done is equal to क्या है, मैग्नेटिक फोर्स तो कोई वर्क ही नहीं किया, तो मैग्नेटिक फोर्स वर्क नहीं किया, थीटा 90 चला गया, तो वर्क, अ, पता ना work done is equal to force, force dot S यार, ठीक है, एफ एस कॉस थीटा। तो वेलोसिटी इधर है इस वक्त, डिस्प्लेसमेंट इधर होगा, तो थीटा 90 है, तो work done by magnetic force zero हो गया, तो इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है वो कांस्टेंट होगी। अगर काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है तो इसकी स्पीड कांस्टेंट होगी, अगर स्पीड कांस्टेंट है तो ये कोई ज़रूरी नहीं कि वेलोसिटी कांस्टेंट होगी। अगर स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है तो जो वेलोसिटी वेक्टर है या तो कांस्टेंट हो सकती है या तो वेरिएबल हो सकती है, आया समझ में। लेकिन अगर वेलोसिटी कांस्टेंट है तो स्पीड को कांस्टेंट ही होना पड़ता है, मतलब speed of the particle remains unchange. ये ऑप्शन सही है।